Hey people, welcome to ready for study. मैं मानसी गुप्ता आज आपके साथ क्लास नाइन्थ की सोशल साइंस वर्कशीट करने जा रही हूँ। ये आपकी SST worksheet number 89 है और इसकी डेट है 17 फरवरी 2022। ठीक है, तो इसमें हम क्या पढ़ रहे हैं, हम आपकी सिविक्स की बुक का चैप्टर नंबर 4 पढ़ रहे हैं, वर्किंग ऑफ द इंस्टीट्यूशंस। तो बेसिकली आज हम Judiciary के बारे में पढ़ेंगे। देखो, ये आपका टर्म टू का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर आपको अभी तक क्लास नाइन्थ का टर्म टू का Syllabus नहीं पता है तो प्लीज़, मैंने उसके ऊपर एक वीडियो बनाई है class ninth term two syllabus, तो उसको देख लीजिएगा आप। मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगी ताकि आप उसको अवेल कर सकें और आपको Syllabus पता लग जाए और अपनी प्रिपरेशन आप उसी के अकॉर्डिंग जो है तैयार कर दीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो लेक्चर को। All the courts at different level in a country put together are called the judiciary. मतलब देश में अलग अलग लेवल पे जितने भी कोर्ट काम कर रहे हैं उन सबको मिला के क्या बोला जाता है, Judiciary बोला जाता है। हिंदी में इसको बोलते हैं न्यायपालिका। ठीक है, आपको नाम से पता लग रहा है न्याय, Judiciary मतलब जजमेंट। तो इसमें क्या होता है ना कि कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ का डिसीजन लिया जाता है, कोई भी कॉन्फ्लिक्ट को सुलझाया जाता है। ठीक है, अब जो Judiciary है इसमें कौन कौन से कोर्ट आते हैं, तो सबसे सेंट्रल लेवल का यानी कि सबसे मेन कोर्ट जो है आपका सुप्रीम कोर्ट, जो कि पूरे कंट्री के लेवल पे काम करता है, इसको इसमें एक तो Judiciary में वो आता है सबसे पहले। फिर फिर आपके आते हैं हाई कोर्ट, जो हर पर्टिकुलर स्टेट के होते हैं, तो इनको स्टेट कोर्ट भी बोला जाता है। हाई कोर्ट आ गए और फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आता है, यानी कि जो हर डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं। ठीक है, हाँ अब ठीक है। India has an integral judiciary that mean that Supreme Court control the judiciary administration in the country. An independent and powerful judiciary is the considered essential for the democracy. अब देखो डेमोक्रेसी, अब देखो हम देखते हैं कि जो इंडिया का सुप्रीम कोर्ट है ना, वो अनदर कोर्ट्स के ऊपर, अनदर हाई कोर्ट के ऊपर और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर एक निगरानी रखता है, एक नज़र रखता है कि वो कहीं गलत काम ना करें। ठीक है, वो उनको हर जगह पे गाइड करता है और Judiciary से रिलेटेड जितना भी एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होता है उसको कंट्रोल करता है। कौन? Supreme court. हम देखते हैं कि एक इंडिपेंडेंट कोर्ट, इंडिपेंडेंट Judiciary होना बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने देश में एक अच्छी डेमोक्रेसी को इस्टेब्लिश कर पाएँ। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि जो हमारा सब-, सबसे बड़ा कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट, वो कौन-कौन से केसेस को हैंडल करता है, कौन-कौन से केस की हियरिंग को देखता है। तो सबसे पहली बात, dispute between the citizens of the country, dispute between the citizen and the government. देखो, कब जब किसी देश के बीच में और देश की सरकार के बीच में किसी चीज़ को लेकर कोई मुद-, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, कोई भी मुद्दा हो जाए स्टार्ट, तो कोई तो जो है इसको कौन सुनवाई करता है, सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करता है इसकी। अभी रिसेंट पे हमने देखा था बहुत सारे केसेस अभी आते रहते हैं, पढ़ते रहते हो कि गौर-, जनता ने जो है विद्रोह कर दिया या जनता जो है आवाज़ उठा दी गवर्नमेंट के खिलाफ। अभी आपने सी ए एन आर सी का केस सुन-, सुना होगा, तो उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने इंटरफेयर किया था। ठीक है, dispute between two or more state government, जब अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट के बीच में लड़ाई हो जाती है तो उसको भी कौन सुनता है, सुप्रीम कोर्ट सुनता है। हम देखते हैं कि साउथ में कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के बीच में जो है नदी के पानी को लेकर, कावेरी नदी के पानी को लेकर जो डिस्प्यूट होता रहता है तो उसकी सुनवाई कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट सुनता है, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि dispute between the central and state government, जब कोई सेंट्रल गवर्नमेंट में स्टेट गवर्नमेंट में किसी चीज़ को लेकर लड़ाई हो जाती है तो उसको सुनवाई कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट जो है सुनवाई करता है उसकी, ठीक है। It is the apex body for appeal in the criminal and civil case. ये सबसे एपेक्स बॉडी है, सबसे बड़ी बॉडी है जो क्रिमिनल केस को और सिविल केसेस को देखती है। It can also hear against the high court verdict. अब मान लीजिए हाई कोर्ट ने कोई किसी भी किसी भी किसी भी कोई प्रॉब्लम हो जाती है, किसी भी केस के ऊपर अपना वर्डिक्ट दे दिया है, ठीक है, अपना मतलब फैसला दे दिया है, और उस फैसले से जिस जिसके लिए वो फैसला दिया गया है वो लोग उस फैसले से एग्री नहीं करते हैं, तो वो उस केस को ले जाके सुप्रीम कोर्ट में डालेंगे और सुप्रीम कोर्ट जो है उस केस को सुनेगा, ठीक है। तो जब हाई कोर्ट का वर्डिक्ट होता है उसके अगेंस्ट जो है सुप्रीम कोर्ट उसको सुन सकता है, ठीक है। अब देखो इंडिपेंडेंस ऑफ the judiciary. अब Judiciary को इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है। क्यों होना ज़रूरी है, ये चीज़ें हमने आगे क्वेश्चन में भी करी हैं, तो वहीं पे मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, ठीक है। आगे देखो Judiciary and the constitution of India. India का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें Judiciary के लिए क्या-क्या बातें कही गई हैं, कौन-कौन सी चीज़ें लिखी गई हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में। तो देखो the Supreme Court and the High Court have the right to interpret the constitution of the country. अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन को गलत तरीके से समझता है तो मरोड़ के पेश करता है तो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जो है उसके पास ये पूरा पूरा राइट है कि वो कॉन्स्टिट्यूशंस की सही से उसको इंटरप्रेट करे, सही से उसकी व्याख्या करे। If the judiciary feel that any legislation of the legislature और any executive action is against the constitution, जब उसको लगता है कि कोई भी लॉ जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट बन गया है तो वो क्या करती है, वो उस लॉ को, उस कानून को इलीगल घोषित कर देती है और उसको इनवैलिड करार देती है और बोलती है कि ये जो बिल है ये पास नहीं हो सकता। In this way if a law और executive action is challenge then the Supreme Court decide its constitutional verdict. और अगर कोई भी लॉ को, कोई भी लॉ जो है उसको अगर हम चैलेंज करते हैं सुप्रीम कोर्ट में तो सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग उसका जो है आंसर हमारे को करता है। We know this as a judicial review. The Supreme Court has also ruled the parliament can not change the fundamental principle of the constitution. अब देखो सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसके ऊपर हमेशा नज़र रखता है कि जो हमारे खुद के जो इंडिविजुअल फंडामेंटल राइट्स हमारे को कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू मिले हुए हैं उसके ऊपर कोई भी उसको कोई वायलेंट ना करे, ठीक है, उसको कोई वायलेट ना करे, उसको कोई तोड़े ना और उसमें कोई चेंजेस भी ना करे। इसके ऊपर कौन नज़र रखता है? सुप्रीम कोर्ट नज़र रखता है, ठीक ठीक है। जो हमारे फंडामेंटल राइट्स है ना उनको चेंज नहीं किया जा सकता है। Okay, judiciary and the fundamental rights. तो भाई क्या होता है हमारे फंडामेंटल राइट और ये कैसे Judiciary हमारे फंडामेंटल राइट को प्रोटेक्ट करती है वो हम पढ़ते हैं। The Indian judiciary protect the fundamental right of the citizen, that is citizens can also go to court if their rights are violated. अगर किसी कंट्री के सिटीजन के राइट्स को वायलेट किया जाता है तो लोग जो है अपने राइट्स की डिमांड करते हुए जो है सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। In recent year the court have given various decision and the directions for the protection of public interest and the human right.
In cases the public interest is hurt by the action of the government, anyone can move to the court. अगर गवर्नमेंट के किसी भी एक्शन से किसी इंसान के फंडामेंटल राइट हर्ट होते हैं, वायलेट होते हैं, तो वो बंधन क्या है, वो पर्सन कोर्ट में जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में। This is called the public interest litigation. The court intervenes intervenes to prevent the government from misusing its decision making power. For this reason people trust the judiciary a lot. देखो गवर्नमेंट के गलत कामों पर भी कौन नज़र रखता है, सुप्रीम कोर्ट नज़र रखता है, और गवर्नमेंट को गलत डिसीजन लेने से भी वो रोक भी सकता है। इसलिए लोगों की नज़रों में सुप्रीम कोर्ट जो है एक ट्रस्ट वर्थी इंस्टीट्यूशन है, लोग उसका बहुत सम्मान करते हैं। ठीक है, आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं चार, इनके आंसर देख लीजिए कि जो Judiciary क्या है। तो all the court at different level of the country put together are called the judiciary. इसमें कौन कौन शामिल है भाई, supreme court, high court and the district court. ठीक है, which matter are heard in supreme court. Supreme court में कौन कौन से मैटर सुने जाते हैं, वही कि भाई अगर किसी सिटीजन और कंट्री की गवर्नमेंट के बीच में कोई डिस्प्यूट है तो वो सुना जाता है। Dispute between the two और मोर स्टेट, अलग अलग राज्यों के बीच में अगर लड़ाई है, कोई झगड़ा है तो उसको कौन सुनता है, सुप्रीम कोर्ट सुनता है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट और किसी राज्य के बीच में डिस्प्यूट है तो उसको भी सुप्रीम कोर्ट सुनता है, और can also hear against the high court verdict. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है how does the independent judiciary work. तो जो इंडिपेंडेंट Judiciary होती है वो कैसे वर्क करती है। ठीक है, तो हम इसमें ये देखेंगे कैसे काम करती है भाई। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, how does the independent judiciary work. तो जो इंडिपेंडेंट Judiciary होती है यानी कि स्वतंत्र रूप से काम करने वाली Judiciary जो होती है वो कैसे काम करती है। ठीक है, तो भाई देखते हैं कैसे काम करती है। The court and its officers are free from the inappropriate intervention in the judiciary's affair. देखो जो गवर्नमेंट होती है, ऑफिसर, ऑफिसर होते हैं वो Judiciary के अफेयर में इंटरफेयर कर नहीं कर सकते हैं, उनको कोई राइट नहीं होता है कि वो किसी भी Judiciary अफेयर में इंटरफेयर करें। With this independence, the judiciary can safeguard people's right. Safeguard के तौर पे काम कर सकती है भाई, लोगों के अधिकारों की रक्षा कर सकती है एंड फ्रीडम की रक्षा कर सकती है, which ensure equal protection for all, और लोगों को इक्वली सबकी सबकी रक्षा करती है। ऐसा नहीं कि भाई अपर कास्ट के लोगों की ज़्यादा रक्षा करेगी, लोअर कास्ट के लोगों की कम रक्षा करेगी, ऐसा नहीं है, सबको इक्वल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। ठीक है, The effectiveness of the law and the respect that people have for the law and the governments which enact its independent upon the judiciary independent. देखो क्या होता है ना, डिपेंडेंट है, सॉरी मैंने गलत पढ़ा। The effectiveness of the law and the respect that people have for the law and the government which enact its dependent upon the judiciary independence. देखो जो गवर्नमेंट है ना, अपने खुद के लॉ के लिए भी किसके ऊपर डिपेंड करती है, Judiciary के इंडिपेंडेंट सपोर्ट के ऊपर डिपेंड करती है। इसीलिए लोग जो है उनको पता है कि गवर्नमेंट कुछ गलत काम नहीं कर सकती है, अगर गलत काम करेगी तो Judiciary उसकी गर्दन दबोच लेगी। ठीक है, तो इसलिए लोगों के मन में उसके लिए अलग से ट्रस्ट है, एक रिस्पेक्ट है। It does not fall under the control of legislative और the executive so it work independently. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारी Judiciary है वो ना तो लेजिस्लेटिव के अंडर में आती है ना ही एग्जीक्यूटिव के अंडर में आती है, बिल्कुल स्वतंत्र बॉडी के तौर पे, यानी कि फ्री बॉडी के तौर पे फ्रीडम से जो है बिल्कुल काम करती है अपना। तो ये that is that's how independent judiciary work. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 4, why do you think judiciary is needed to protect the citizen right. तुम्हें क्या लगता है कि Judiciary की हमारे को क्यों ज़रूरत है लोगों के राइट्स की रक्षा करने के लिए? तो भाई बहुत ज़रूरी है। Whenever the right of a person are violated, अगर किसी इंसान के राइट्स को वायलेट किया जाता है, the judiciary protect the right of citizen by interpreting the constitution properly. तो Judiciary क्या काम करती है? संविधान की सही तरीके से व्याख्या करती है, यानी कि सही से इंटरप्रेट करके बताती है कि तुम गलत कर रहे हो, संविधान में ऐसा लिखा है कि हमारे को सबकी रक्षा करनी चाहिए। वो सब कुछ कौन बताता है? Judiciary बताती है। That is how judiciary is very important institution of our country. और इस तरीके से हम कह सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है हमारी कंट्री का। ठीक है, तो बस आपकी आज का जो वीडियो लेक्चर था वो सिर्फ इतना था। ये जो चैप्टर में क्वेश्चन आपके जो आज के वर्कशीट में क्वेश्चन आए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो प्लीज़ इन्हें अच्छे से माइंड में याद रखिए, याद भी कर लीजिएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो को हम खत्म करते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच बच्चे, बाय बाय।